भारत के महानतम योद्धाओं में से एक maharana pratap शक्तिशाली मुगल साम्राज्य के खिलाफ अपने अटूट प्रतिरोध के लिए इतिहास के पन्नों में दर्ज हैं। उनकी कहानी भारतीयों के दिलों में बसी हुई उनकी अदम्य भावना, वीरता और देशभक्ति का प्रमाण है। 9 मई 1540 को Rajasthan के कुंभलगढ़ में जन्मे प्रताप मेवाड़ के शासक महाराणा uday singh द्वितीय के सबसे बड़े पुत्र थे। छोटी उम्र से ही प्रताप को युद्ध और राज्य कौशल में प्रशिक्षित किया गया था। उनके प्रारंभिक वर्ष मेवाड़ साम्राज्य के आंतरिक संघर्षों से भरे हुए थे, क्योंकि उनके पिता ने मुगलों की घेराबंदी से बचने के लिए राजधानी को चित्तौड़गढ़ से उदयपुर स्थानांतरित कर दिया था। 1572 में maharana pratap mewar की गद्दी पर बैठे। इससे पहले कि वह अपने शासन को मजबूत कर पाता, उसने खुद को मुगल साम्राज्य, विशेषकर उसके सम्राट Akbar के साथ मतभेद में पाया। जबकि कई Rajput साम्राज्यों ने Akbar के साथ जुड़ना चुना, प्रताप उन कुछ में से एक रहे जिन्होंने समर्पण करने से इनकार कर दिया। 1576 में हल्दीघाटी का युद्ध मुगलों के खिलाफ maharana pratap के प्रतिरोध का सबसे उल्लेखनीय प्रकरण है। प्रताप के नेतृत्व वाली मेवाड़ सेना और मान सिंह की कमान वाली मुगल सेना के बीच लड़ाई हुई। हालांकि यह लड़ाई निर्णायक थी, लेकिन इसने प्रताप के लचीलेपन को प्रदर्शित किया। भारी संख्या में होने के बावजूद प्रताप और उनके भरोसेमंद घोड़े चेतक ने अद्वितीय वीरता का प्रदर्शन किया। मेवाड़ योद्धाओं की उग्रता और उनकी गुरिल्ला रणनीति ने एक अमिट छाप छोड़ी। हालांकि प्रताप को युद्ध के मैदान से पीछे हटना पड़ा, लेकिन उनकी भावना अपराजित रही। हल्दीघाटी के बाद प्रताप और उनके अनुयायियों को चुनौतीपूर्ण समय का सामना करना पड़ा। उन्हें अपनी राजधानी छोड़नी पड़ी और पहाड़ों में निर्वासन में रहना पड़ा। फिर भी आत्मसमर्पण करने के बजाय उन्होंने गुरिल्ला युद्ध अपनाया और मुगल आपूर्ति लाइनों और क्षेत्रों पर तेजी से हमले शुरू कर दिए। कठिनाइयों से भरे इस काल ने प्रताप के संकल्प को और मजबूत किया। किंवदंतियां ऐसे उदाहरणों का वर्णन करती हैं जब प्रताप और उनके लोग भोजन की कमी के कारण जंगली घास से बनी रोटी खाकर जीवित रहे। समय के साथ प्रताप की दृढ़ता रंग लाए। धीरे धीरे और लगातार वह मुगलों से हारे हुए कई क्षेत्रों को पुनः प्राप्त करने में सफल रहे। उनका दृढ़ संकल्प ऐसा था कि राजनयिक मिशनों के माध्यम से शांति स्थापित करने के Akbar के प्रयास भी असफल रहे। प्रताप का एकमात्र उद्देश्य मेवाड़ को मुगल प्रभाव से पूर्ण स्वतंत्रता दिलाना था। maharana pratap का जीवन भले ही छोटा रहा हो, क्योंकि 1597 में 56 वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया, लेकिन उनकी विरासत शाश्वत है। आज वे न केवल Rajasthan में बल्कि पूरे भारत में अटूट प्रतिरोध और अद्वितीय वीरता के प्रतीक के रूप में पूजनीय हैं। भारी चुनौतियों के बावजूद भी अपने राज्य की संप्रभुता से समझौता करने से इनकार करना एक प्रेरणा के रूप में कार्य करता है।
उनकी बहादुरी की कहानियां, विशेषकर उनके प्रिय घोड़े चेतक की वफादारी की कहानियां, भारत की समृद्ध मौखिक परंपरा का हिस्सा हैं, जो पीढ़ियों से चली आ रही हैं। Maharana Pratap को समर्पित विभिन्न स्मारक और स्थल भारत भर में बिखरे हुए हैं। उदयपुर में Maharana Pratap स्मारक उनके योगदान का प्रमाण है। इसके अतिरिक्त उनकी जयंती, जिसे Maharana Pratap जयंती के नाम से जाना जाता है, विशेष रूप से Rajasthan में बड़े उत्साह के साथ मनाई जाती है। भारत के इतिहास के विशाल चित्रपट में Maharana Pratap अडिग प्रतिरोध और गौरव के प्रतीक के रूप में चमकते हैं। संघर्षों, कठिनाइयों और अपनी मातृभूमि के प्रति अटूट प्रेम से भरी उनकी जीवन कहानी आज भी गूंजती है। कई लोगों के लिए वह उन बलिदानों का प्रतीक बने हुए हैं जो किसी को अपने सम्मान, प्रतिष्ठा और स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए करना चाहिए। प्रसिद्ध हिंदी कवि श्याम नारायण पांडे के शब्दों में, शेर के रूप में सिर्फ एक दिन जीना भेड़ के रूप में सौ साल जीने से बेहतर है। Maharana Pratap ने जीवन भर इसी भावना को चरितार्थ किया।